हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, अगर आपके पास भी है Samsung Galaxy J2 mobile और दोस्तों उसमें बार-बार स्टोरेज फुल हो जाती है, उसमें आप कुछ डालते भी नहीं हो और स्टोरेज पूरी फुल बताती है, तो इसी प्रॉब्लम का समाधान आज की इस video में होने वाला है। तो दोस्तों दो ही तरीके मैं आज की इस video में बताऊँगा, तो प्लीज़ video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, तभी आप लोगों को अच्छी तरह से दोस्तों समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों साइड में पड़े हुए स्क्रीन पे देखिए ज़रा। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है दोस्तों, पहले नंबर पे आप लोगों को जो मैं बताने जा रहा हूँ वही तरीका आप लोगों को फॉलो करना है। तो दोस्तों पहले नंबर पे फाइल मैनेजर ऐप ओपन कर लेना है मोबाइल की। फाइल मैनेजर ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए स्टोरेज यूज का दोस्तों ऑप्शन आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों स्टोरेज यूज के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर चेकिंग चलेगी, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं ये चक्री गोली सी बनी हुई है और दोस्तों यहाँ पर चेकिंग चल रही है। तो यहाँ पर आप लोगों को थोड़ी देर वेट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस होगा आप लोगों के सामने। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए 90% ये है दोस्तों, और दोस्तों देखिए थोड़ी सी रेड एकदम दिखाई दे रही छोटी सी। तो दोस्तों ये फालतू के वायरस भरे हैं इसमें। तो यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, तो दोस्तों इस डिलीट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों जितने फालतू की दोस्तों फाइल रहेंगे तो दोस्तों देखिए एक सौ सत्तानवे एम बी फ्री हो चुका है। तो दोस्तों देखिए 90 थी और 89% बचा हुआ है, ठीक है। तो ये आप करते रहना, 2-3 दिन में एक बार ज़रूर करते रहना। उसके बाद आप लोगों को बैक कर देना है। बैक करने के बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल में दोस्तों एसडी कार्ड पड़ा हुआ है तो एसडी कार्ड को सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो दोस्तों डिवाइस स्टोरेज को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, यहाँ पर ध्यान से video को देखना। दोस्तों यहाँ पर देखिए जो जो आपकी इम्पोर्टेंट फाइल हैं उनको छोड़ के दोस्तों सभी पे आप लोगों को टिक लगा देना है इस प्रकार से। दोस्तों जो भी आपकी इम्पोर्टेंट है उनको आप छोड़ दीजिए, बाकी सब पे टिक लगा दीजिए इस प्रकार से। टिक लगाने के बाद दोस्तों राइट साइड में ऊपर की तरफ दोस्तों देखिए डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, तो दोस्तों इस डिलीट के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों डिलीट का दोबारा से ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत सारी फाइलें डिलीट हो रही हैं। तो दोस्तों आपकी इंपॉर्टेंट फाइल छोड़ के सब वायरस ये सब फ़ोन के डिलीट हो रहे हैं। तो इससे जो है आपकी फ़ोन की स्टोरेज काफ़ी हद तक खाली हो जाएगी। तो ये ज़रूर आप अपने मोबाइल में कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये video आप लोगों को बेहद पसंद आया होगा। अगर video पसंद आए तो प्लीज़ video को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं दोस्तों ऐसे ही रोज़ाना video लाता रहता हूं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।